नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सीए रोहित ज्ञानचंदानी और fincademy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं इस basics of stock market series का पार्ट टेन, जिसमें हम लोग लास्ट जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट Cash Flow Statement, उसके ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने profit and loss account statement और उसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने बैलेंस शीट के रिलेटेड डिस्कशन किया है। ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को समझने के लिए। तो अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले वो देख कर आइए, उसके बाद इस वीडियो पर आइए ताकि आपको ईजिली समझ जाए कि हम किस प्रोसेस से जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Cash Flow Statement क्या होता है? Cash Flow Statement मतलब नाम में ही है cash flow. ये पैसा जो है वो कहाँ जा रहा है, पैसा कैसे मूव हो रहा है, उसके वो बताने का काम ये स्टेटमेंट करता है। Cash flow statement shows the actual inflow and outflow of cash during a particular year. किसी एक साल में पैसा कहाँ गया है और कहाँ से आया है, ये बताने का काम हमें cash flow करता है। देर आर वेरियस सोर्सेज, बहुत सोर्सेस हैं, बहुत तरीके हैं जहां से कैश इनफ्लो होती है और बहुत तरीके से आउटफ्लो होता है। उन सब तरीकों को तीन कैटेगरीज में हम लोगों ने ऑर्गेनाइज कर रखा है, जो है लॉ ने ऑर्गेनाइज कर रखा है। ये तीन कैटेगरीज हैं, Operating Activities, Investing एक्टिविटी और Financing Activities. इन तीनों को हम लोग डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे इसी वीडियो में और समझेंगे कि कौन सी चीज किस कैटेगरी में आती है। ठीक है, चलिए अब देखिए दोस्तों, Operating Activity मतलब क्या, नाम में ही है ऑपरेटिंग, मतलब बिजनेस जो कोर एक्टिविटीज करता है। आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए मेरी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो मेरे लिए कोर एक्टिविटी है टू व्हीलर बेचना, मतलब बाइक बनाकर बेचना। तो बाइक बनाकर बेचने से जो भी कैश आउटफ्लो या इनफ्लो होगा वो सारा इस एक्टिविटी में आएगा। एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए, रिसीट्स फ्रॉम कस्टमर, अगर कस्टमर बाइक मुझसे खरीदता है और वो मुझे पैसा देता है तो वो मेरी Operating Activities के अंडर आएगा। अगर मैं सप्लायर को पेमेंट करता हूँ, मान लीजिए बाइक में मुझे टायर्स लगाने हैं और टायर्स मैंने किसी सप्लायर से परचेज किए हैं, तो वो लगाता हूँ और उसको पेमेंट करता हूँ, तो वो भी Operating Activities में आएगा। ये चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल का मतलब है अगर पिछले साल के मुकाबले इस साल मेरा ज़्यादा पैसा ब्लॉक हुआ है वर्किंग कैपिटल में, तो वो भी मेरे लिए एक आउटफ्लो है। एक एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए रिसीट फ्रॉम कस्टमर है, ये मेरे लिए इनफ्लो है, पेमेंट किया है मैंने तो वो आउटफ्लो है। कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि इनफ्लो या आउटफ्लो, कुछ भी हो सकता है एक्टिविटीज में, टोटल रिजल्ट्स मैटर करते हैं। अब ये चेंजेस इन वर्किंग कैपिटल का थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टर्म है, लेकिन मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए पिछले साल, ये प्रीवियस ईयर में मेरे पास सौ रुपए की बाइक्स, सौ रुपए कीमत की बाइक मेरे पास स्टॉक में पड़ी थी, मान लीजिए दस बाइक्स पड़ी थी, और इस साल मेरे पास एक सौ बीस रुपए कीमत की बाइक्स पड़ी है, ओके, बारह बाइक्स पड़ी हैं। इसका मतलब है कि मेरा बीस रुपए का आउटफ्लो हुआ है।
आप बताइए कैसे आउटफ्लो हुआ है। देखिए अगर 100 से बाइक्स बढ़कर 120 हो गई हैं तो मतलब वो 20 रुपए जो हैं कहीं ना कहीं मैंने ज्यादा पे किए होंगे, मतलब मेरा कैश का आउटफ्लो हो गया है। देखिए कैश आउटफ्लो हुआ होगा तभी तो बाइक का इनफ्लो हुआ है ना, तभी तो बाइक्स बढ़ी हैं। इसका रिवर्स एग्जांपल दे देता हूं। मान लीजिए पिछले साल मेरे पास 100 रुपए की बाइक्स पड़ी थी, इस साल सिर्फ 80 रुपए की बाइक्स पड़ी है, मतलब मैंने कहीं ना कहीं 20 रुपए की बाइक्स बेची हैं और मुझे वो इनफ्लो हुआ है। तो changes in working capital can be inflow as well as outflow, कुछ भी हो सकता है। आई बात समझ में? और फाइनली पेमेंट ऑफ टैक्सेस, ये तो 100% आउटफ्लो है, जो हम टैक्स पे करते हैं बिजनेस प्रॉफिट्स पे वो आउटफ्लो है। तो ये मोटा मोटी एक्टिविटीज ऑपरेटिंग में आती हैं। अब दूसरा पार्ट जो है उसका है Investing Activities. Investing Activities में देखिए, company needs to invest in fixed assets and other avenues to generate profit for shareholders. अगर आपका टू व्हीलर का बिजनेस है, टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है, तो यकीनन आपको बहुत बड़ी बड़ी मशीनरी लगेंगी उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो वो मशीनरी खरीदने के लिए जो पैसा लगता है, जो आउटफ्लो होता है, उसे हम Investing Activity में कंसिडर करते हैं। और एक एग्जांपल दे देता हूं मैं आपको। मान लीजिए आप प्रॉफिट कमा रहे हैं और वो पैसा आपके पास पड़ा है, तो उसका आप क्या करेंगे? हो सकता है आप कहीं फिक्स डिपॉजिट करवाएं, कहीं इन्वेस्ट करें, तो ये भी Investing Activity में आता है। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। देखिए परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट, अगर आप फिक्स्ड एसेट खरीद रहे हैं तो ये आपका आउटफ्लो होगा, ये कैश आपका बाहर जा रहा है। अगर आप किसी से एसेट परचेज करोगे तो पैसा जाएगा। अगर आप सेल कर रहे हैं एसेट तो इनफ्लो। मान लीजिए मेरा एक एसेट है, पुराना हो चुका है, उसे मैंने कचरे में बेच दिया, स्क्रैप में बेच दिया, तो जो पैसा आएगा वो इनफ्लो होगा। मैंने अगर एफडी करवाई, परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट, मेरे पास 100 करोड़ रुपए पड़े हैं, मैं गया और बैंक में एफडी करवा दिया, तो वो जो है मेरा परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट है, तो वो मेरा आउटफ्लो हो गया। पैसा मेरे बुक्स में से बैंक के बुक्स में चला गया ना, मैंने अपने बैंक अकाउंट से निकाल बैंक को दे दिया, एफडी करवाई तो आउटफ्लो। मैंने एफडी तोड़ दी, सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, तो इनफ्लो। उस एफडी पर ब्याज आया, यकीनन ब्याज आएगा तो वो इनफ्लो। मान लीजिए मैंने किसी कंपनी के शेयर खरीदे होंगे और उन्होंने डिविडेंड दिया होगा, तो ये भी मेरे लिए इनफ्लो। अब ये डिविडेंड क्या होता है, ये वीडियो नंबर 5 पार्ट 5 में मैंने एक्सप्लेन कर रखा है ऑलरेडी कॉर्पोरेट एक्शंस में, वो जाके देख लीजिएगा। आई बात समझ में? तो ये Investing Activities. अब फाइनली हम देखेंगे कि Financing Activities क्या होता है। How a company gets its money to grow the business can be seen from the ways it finances the operations. मैंने बैलेंस शीट वाला जो वीडियो है, वीडियो नंबर 8, वीडियो नंबर 8 में मैंने बैलेंस शीट बनाकर दिखाया था आपको, और वहां पर दिखाया था कि किस तरीके से पैसा आ सकता है। पहले हमने देखा कि 1000 रुपए का इक्विटी शेयर कैपिटल रेस किया था हम लोगों ने, उसके बाद हमने 1000 रुपए का बैंक से लोन भी लिया था। तो वो तरीके, किस तरीके से पैसा आएगा बिजनेस चलाने के लिए, वो हम Financing Activities में देखते हैं। इसके एग्जाम्पल देखेंगे। देखिए इशू ऑफ शेयर्स, अगर आप शेयर्स खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, मतलब किसी से शेयर होल्डर से पैसा रेस कर रहे हैं, तो वो इनफ्लो हो जाएगा आपके लिए। नए शेयर्स अगर आपने इशू किए, अगर आपने कोई शेयर्स रिडीम किए या बाय बैक कर लिया शेयर्स का, तो वो आउटफ्लो हो जाएगा।
बाय बैक समझने के लिए पार्ट 5 जरूर देखिए, पूरी सीरीज कंप्लीटली इंपॉर्टेंट है, आप पूरा लाइन से आइए। आई बात समझ में? अगर आपने बैंक से लोन लिया है तो आपका वो बोरोइंग फ्रॉम बैंक इनफ्लो होगा, बैंक ने आपको पैसा दिया। अगर आपने लोन चुकाया है तो आउटफ्लो। ये Financing Activity के पार्ट्स हैं। अगर आपने शेयर होल्डर्स को आपका प्रॉफिट हुआ और आपने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया है शेयर होल्डर्स को, तो वो आपका आउटफ्लो। और क्योंकि ये, ये जो बैंक से लोन ले रखा था उसके ऊपर ब्याज भी देना है, payment of interest on loans, तो ये भी एक आपका आउटफ्लो है। आई बात समझ में? अब ये बहुत थ्योरी हो गया है, एक काम करते हैं, प्रैक्टिकल एग्जांपल लेकर देखते हैं। ये कंपनी का Cash Flow Statement है। अब देखते हैं किस तरीके से cash flow मैनेज किया गया है। ओके, मैं एक, अ, कोई भी एक ईयर उठाता हूं और उसके ऊपर आपके साथ डिस्कशन शुरू करता हूं। देखिए 2014 साल मैंने उठा लिया यहां पर और देखते हैं। ठीक है, ये देखिए कंपनी ने Operating Activities में से यहां पर 1402 करोड़ रुपए कमाए हैं। कैश फ्रॉम ऑपरेशंस पॉजिटिव है, कैश फ्रॉम ऑपरेशंस में 1402 करोड़ आए। अब ये पैसा आया है तो ये इस्तेमाल कैसे हुआ? देखिए कैश फ्रॉम Investing में 586 करोड़ इस्तेमाल हुआ है, माइनस फाइव हंड्रेड एटी सिक्स है। वो कैसे? 250 करोड़ का फिक्स्ड एसेट खरीदा है कंपनी ने, नई मशीनरी खरीदी और यहां पर लगभग 400 करोड़ का इन लोगों ने फिक्स्ड डिपॉजिट करवाया है या इन्वेस्टमेंट करवाया होगा, किसी भी तरीके से उन्होंने किया होगा। ये 14 करोड़ इनको ब्याज मिला है और 65 करोड़ डिविडेंड मिला है। तो मोटा मोटी ऐसा समझ लीजिए कि कंपनी ने 1400 करोड़ रुपए कमाया है, उसमें से 250 करोड़ का फिक्स्ड एसेट खड़ा किया है और एक 400 करोड़ रुपए के आसपास उन लोगों ने एफडी करवाई है। तो ये अच्छा है। और क्या किया है, ये Financing Activity में आप देखेंगे 600 करोड़ और माइनस है, मतलब और 600 करोड़ कहां गए, उसमें से देखिए 547 करोड़ कंपनी ने डिविडेंड दिया है। तो मैं पूरी स्टोरी आपको समझा दूं। 1400 करोड़ कंपनी ने मेन ऑपरेशंस में से कमाया, उसमें से 250 करोड़ कंपनी ने फिक्स्ड एसेट परचेस किया ताकि सेल्स और बढ़ सके, आगे नए एसेट से और सेल्स आ सके। तीन चार सौ करोड़ रुपए का कंपनी ने फिक्स्ड डिपॉजिट करवाया जो कि अच्छी बात है, और पांच साढ़े पांच सौ करोड़ उन्होंने डिविडेंड दे दिया इन्वेस्टर्स को, और जो बचा कुचा पैसा 190 करोड़ वो जो है कंपनी के पास बुक्स में पड़ा है, वो बैंक में पड़ा है कंपनी के पास। तो ये है एग्जाम्पल एक अच्छी, अच्छी Cash Flow Statement का, अच्छी कंपनी का। ठीक है, इसी में एक और एग्जांपल ले लेते हैं, कोई भी एक और साल ले लेते हैं। मान लीजिए ये ईयर ले लिया हम लोगों ने 2018, तो कंपनी ने 2243 करोड़ रुपए कमाए, 817 करोड़ का नया मशीनरी ले लिया, लगभग 80 करोड़ का, ये देखिए 282 करोड़ का एफडी बनाया, इन्वेस्टमेंट खरीदा और 200 करोड़ का बेचा, मतलब नेट नेट उन्होंने 80 करोड़ और इन्वेस्ट किया। तो 80 करोड़ और उन्होंने इन्वेस्ट किया है और यहां पर देखिए 750 करोड़ के आसपास डिविडेंड दिया है। फिर एक स्टोरी, 2243 करोड़, 2243 करोड़ कमाया, 817 करोड़ का फिक्स्ड एसेट खरीदा ताकि और सेल्स बढ़ सके, 80 करोड़ के आसपास का फिक्स्ड डिपॉजिट किया और 750 करोड़ के आसपास का डिविडेंड दिया। बचा कुचा 500 करोड़ जो है कंपनी के पास बैंक में पड़ा है। तो ये एक बहुत बेहतरीन कंपनी है, अच्छे से कैपिटल एलोकेशन कर रही है।
अब एक बुरी कंपनी का एग्जांपल देखेंगे। ये एक साल ले लेता हूं मैं 2017, ये 2017 ले लिया। देखिए कंपनी को ऑपरेशंस में से नुकसान, ऑपरेशंस में उन्होंने कैश गवाया, Investing Activities में से उन्होंने कैश लाया, पॉजिटिव है, लेकिन कैसे, ध्यान दीजिए, 3,900 करोड़ के फिक्स्ड एसेट खरीदे हैं और 4246 करोड़ के बेचे हैं, मतलब 300 करोड़ रुपए इन लोगों ने फिक्स्ड एसेट बेचकर निकाला है। तो ये तो कोई अच्छी कंपनी नहीं है। ऐसी कंपनी जिसको फिक्स्ड एसेट बेचकर पैसा रेज करना पड़े, वो कंपनी की हालत तो यकीनन खराब है। अब यही नहीं, देखिए 9,500 करोड़ का लोन ले रखा है और सिर्फ 6,200 करोड़ का चुकाया है, मतलब यहाँ से भी 3,000 करोड़ उन्होंने एडिशनल रेज किया है और इंटरेस्ट भी 3,000 करोड़ का पे किया है। तो कंपनी इतना घाटे में है, उसके बावजूद कंपनी और लोन ले रही है और इंटरेस्ट दे रही है। डिविडेंड तो दे नहीं पाएंगे क्योंकि ऑलरेडी ये देखिए ना यहाँ पर डिविडेंड की दशा पिछले 4-5 साल से 0 0 माइनस, तो डिविडेंड दे नहीं पाएगी। तो ये एक बुरी कंपनी का एग्जाम्पल है। कैसे, स्टोरी फिर से समझेंगे। कंपनी ने ऑपरेशंस में लॉस किया, 388 करोड़ माइनस में चला गया। उसके बाद फिक्स्ड एसेट्स बेचकर थोड़े से उन्होंने पैसा निकाला बिजनेस चलाने के लिए और बैंक से और लोन ले लिया। तो जो कंपनी इस तरीके से चल रही है, सस्टेन नहीं कर पा रही है, उस कंपनी से आप ज़रूर दूर रहिए। यहाँ पर मैंने अच्छी कंपनी का एग्जांपल दिया है जहाँ पर कंपनी ने कैश जनरेट किया, नया फिक्स्ड एसेट खरीद लिया, उसके बाद एफडी भी करवा ली, इन्वेस्टमेंट्स भी कर ली और उसके बाद उन्होंने डिविडेंड भी दे दिया शेयर होल्डर्स को, उसके बाद भी पैसा बच रहा है। तो इस तरीके की गुड कंपनी में आप इन्वेस्ट करें, बैड कंपनी में इन्वेस्ट ना करें। इस तरीके से Cash Flow Statement को समझा जाता है। अब थोड़े से Important Points देख लीजिए Cash Flow Statement समझने के लिए। कंपनी ने एक Cash Flow Statement, a well run company must generate sufficient cash from its operations. वो पहला एग्जांपल देखा हमने गुड कंपनी का, to run its business by investing for growth and rewarding shareholders in form of dividend. वो पहले वाले कंपनी ने जो गुड कंपनी था उन्होंने ऑपरेशंस में से कैश जनरेट की, उसके बाद फिक्स्ड एसेट भी खरीदा और शेयर होल्डर्स को डिविडेंड भी दिया, which is a good company. The company that has to continuously raise money from borrowing from banks by diluting equity can not sustain, difficult to sustain. जो दूसरा एग्जांपल हमने देखा, बोरोइंग इंक्रीज हो रही है, देखिए यहाँ पर ये बोरोइंग जो है, इतना पैसा बोरो किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं पैसा बोरो, तो ये जो कंपनी है ये लॉन्ग टर्म में सस्टेन नहीं कर पाएगी। Investors should prefer companies that generate sufficient cash flow from operations to invest in finance. Operation activities में से पॉजिटिव Cash flow जनरेट करे कंपनी, इन्वेस्ट करे न्यू एसेट्स में और इन्वेस्टमेंट्स में और डिविडेंड भी दे, इस तरीके की कंपनी इन्वेस्टर्स को ढूंढकर उसमें निवेश करना चाहिए। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको cash flow ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। हमने तीनों कंसेप्ट अब डिस्कस कर लिए हैं, balance sheet, profit and loss account, cash flow statement. तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं ये आपको यकीनन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करके बताइए अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है कोई कॉन्सेप्ट समझने में, या फिर आपको ये वीडियो पसंद आई और आप कुछ अच्छा कमेंट करना चाहें तो कमेंट कर सकते हैं।
दोस्तों, हमने एक व्हाट्सएप पे BROADCAST LIST शुरू किया है जिसका नंबर मैंने यहाँ दे रखा है। इस नंबर पर आपको केवल हाई भेजना है। अगर आप इस नंबर पर हाई भेजते हैं तो हम आपको BROADCAST LIST में ऐड कर देंगे और आपको डेली एक finance related article, stock market related एक अच्छा आर्टिकल, इंटरेस्टिंग आर्टिकल हम आपको भेजेंगे ताकि आप और नॉलेज गेन कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।